हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9th Maths 1 Algebra का Practice Set 5.2। इसका एक Lecture मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है जिसमें मैंने आपको first, second and third question कराया था। आज हम इसके बाकी के क्वेश्चंस करेंगे। फोर्थ क्वेश्चन में लायंस और पिकॉक्स दिया हुआ है, चलो देखते हैं कैसे सॉल्व करना है उसको। The total number of lions and peacocks in a certain zoo is 50. Lions और पीकॉक्स का टोटल नंबर दिया हुआ है 50. The total number of their legs is 140. तो यहाँ पे मैथ्स तो आना ही चाहिए, साइंस भी आना चाहिए कि लायन को कितने पैर होते हैं और पीकॉक को कितने पैर होते हैं, क्योंकि उनके टोटल नंबर ऑफ लेग्स दिए हैं। फालतू का दिमाग मत लगाने कि अरे एक लायन का एक पैर टूटा हुआ होगा, तीन पैर होंगे तो अगर पीकॉक को दो पैर नहीं हुए तो ऐसे नहीं। स्टैंडर्ड लायन स्टैंडर्ड पीकॉक, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। Then find the number of lions and peacocks in the zoo. बहुत ही टाइम पास क्वेश्चन है, Linear Equations है, ठीक है। तो हम एक को x एक को y दो ले सकते हैं ना, यहाँ पे दो कंडीशंस दी हुई है। तो अगर मैं लायन को x लेता हूं और पीकॉक को y लेता हूं तो मैं क्या बोल सकता हूं कि लायन के नंबर x और पीकॉक का नंबर y दोनों को ऐड करूंगा x प्लस y तो 50 आना चाहिए, बिकॉज टोटल नंबर 50 है। एंड उनके लेग्स, टोटल लेग्स 140 है। अभी टोटल लेग्स मतलब लायन के लेग्स प्लस पीकॉक के लेग्स। अगर टोटल लायंस x है तो एक लायन को चार पैर होते हैं ना, तो टोटल लायन के लेग्स कितने हो जाएंगे? लायन के लेग्स हो जाएंगे फोर इंटू एक्स ना, क्योंकि टोटल लेग्स निकालने हैं। फिर पीकॉक टोटल y है और उनके लेग्स, हर पीकॉक को दो लेग होते हैं, ठीक है, मैं आपको दिखाऊंगा फोटो। तो अगर दो लेग हैं तो टोटल पीकॉक के लेग्स टू वाई हो जाएंगे। तो ये सारे पैर हम ऐड करेंगे तो टोटल पैर लेग्स कितने हैं? 140। तो हमको दो कंडीशन मिल गई, x plus y equal to 50 है and four x plus two y one forty है। आया समझ में? आपके लिए यहाँ पे फोटो लगा दिया। ये लायन के पास देखो 1 2 3 4 पैर होते हैं और पीकॉक के पास 1 और 2। तो पहले तो लायन प्लस पीकॉक टोटल कितने हैं? 50, तो लायन प्लस पीकॉक 50 आएंगे। अभी एक लायन को 4 पैर है, टोटल लायन कितने लिए हमने? एक्स, तो टोटल पैर कितने हो जाएंगे? फोर एक्स प्लस एक पीकॉक को दो पैर होते हैं, देखो 1 2, और हमने पीकॉक कितने लिए? वाई, तो 2 मल्टीप्लाइड बाय वाई पीकॉक के लेग्स हो जाएंगे। इन दोनों को ऐड किया तो टोटल लेग्स कितने हैं वो मिल जाएंगे, लेकिन वो 140 दिया हुआ है तो यहाँ पे लिख देंगे 140। खत्म। दो इक्वेशन है, x plus y is equal to 50 and four x plus two y equal to 140। इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग को number of lions and peacocks zoo में कितने हैं वो मिल जाएगा। ओके, चलो देखते हैं सॉल्व कैसे करेंगे।
तो पहले लिख दिया let the number of lions be x and the number of peacocks be y. पहली कंडीशन क्या है? According to the first condition total number of lions and peacocks is 50। तो x जो लायन है एंड y जो पीकॉक है, दोनों को ऐड किया x प्लस वाई तो 50 आ जाएगा। इसको नंबर 1 दे दिया। अब ये आपकी नॉलेज के लिए लिखा है यहाँ पे, मुझे पता है कुछ बच्चों को लगेगा अरे तो बहुत ऑब्वियस है, लेकिन हो सकता है किसी को डाउट हो। किसी ने अगर पीकॉक के 4 पैर ले लिए तो मस्त 4 पड़ेगी, 0 मिलेगा, ठीक है, इसलिए लिख दिया है। अगर लायन के 4 लेग हैं तो टोटल लायन के लेग्स कितने हो जाएंगे, सब लायन के मिला के। एक लायन के पास 4 लेग्स हैं और टोटल एक्स लायंस हैं तो टोटल लेग्स हो जाएंगे 4x। वैसे ही एक पीकॉक को 2 लेग्स होते हैं तो सारे पीकॉक के लेग्स मिलाएंगे टोटल तो कितने होंगे, 2 इंटू वाई, क्योंकि total number of peacocks Y है ना। समझ में आया ना कैसे आता है ये? देखो बच्चों, एक लायन को 4 लेग होते हैं, 2 लायन होंगे तो टोटल कितने लेग्स होंगे, 8 होंगे ना। इधर देखो 2 डालो इसके जगह पे, इंटू 2, 4 टू जार एट, तो अगर 3 हुए तो 4 इंटू 3 12, अगर एक्स हुए तो 4 इंटू एक्स फोर एक्स। तो ये टोटल लायन के लेग्स, ये टोटल पीकॉक के लेग्स। लेकिन उसने बोला है total number of their legs, their मतलब लायन और पीकॉक मिला के। तो सेकंड कंडीशन दी है लायन और पीकॉक मिला के, मतलब four x plus two y is equal to one forty. अब आपको 1 और 2 को सॉल्व करना है। अब मैंने आपको पहले भी बताया कि इनको सॉल्व करने के लिए, ये जो इक्वेशन 1 है और 2, इसको सॉल्व करने के हजारों तरीके हैं। मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे x और y है, मैं इसको 2 से मल्टीप्लाई कर दूंगा सब जगह, फिर ये 2y और 2y माइनस करूंगा तो कैंसिल हो जाएगा। या फिर यहाँ पे देखो ये भी 2 में जाता है, ये भी 2 में जाता है, ये भी 2 में जाता है, तो ये पूरे इक्वेशन को 2 से डिवाइड कर दिया तो क्या आ जाएगा, इसको 2 से डिवाइड किया, इसको भी 2 से डिवाइड किया, इसको भी 2 से डिवाइड किया। देखो कट करके क्या आएगा, टू वन ज़ार टू टू ज़ार, इधर टू वन ज़ार टू वन ज़ार कट, यहाँ पे टू वन ज़ार और ये हो जाएगा टू सेवन ज़ार फोर्टीन, टू जीरो ज़ार जीरो। तो क्या बचा, टू अपॉन वन हो गया टू एक्स, देखो एक्स तो है ही ना साथ में, ये वाई है, वन अपॉन वन हो गया वन, वन लिखने की जरूरत नहीं है, एंड सेवेंटी अपॉन वन हो गया सेवेंटी। ये आ गया अपना इक्वेशन 3। अब देखो x plus y equal to fifty और यहाँ पे two x plus y equal to seventy, सिर्फ इन दोनों को देखो, मतलब अगर आप ये वाला इक्वेशन इसमें से सब्ट्रैक्ट करोगे तो प्लस वाई माइनस वाई हो जाएगा कैंसिल। तो मैंने क्या किया, two x plus y equal to seventy, ये वाला इक्वेशन यहाँ लिख दिया, and x plus y equal to fifty उसमें से सब्ट्रैक्ट किया। सब्ट्रैक्ट किया मतलब साइन चेंज होगा, इधर प्लस है तो माइनस, इधर प्लस है तो माइनस, इधर भी प्लस था तो माइनस। ये two x minus one x ना, एक्स है मतलब खाली तो वन एक्स, टू एक्स में से वन एक्स निकालूंगा तो टू माइनस वन हो जाएगा वन, साथ में एक्स है तो एक्स, तो वन एक्स आएगा। वन एक्स को आप सिर्फ एक्स लिख सकते हो। ये वाला तो यहाँ पे सीधा हो गया कैंसिल, क्योंकि क्या है देखो प्लस वाई और माइनस वाई जीरो हो जाएगा ना, same number opposite sign. 70 में से 50 माइनस करो तो आ जाएगा 20। तो x का वैल्यू आ गया 20, ये x इक्वल टू 20 यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो। ये इजी इक्वेशन है ना बहुत, इक्वेशन 1। तो यहाँ पे 20 डाला तो आएगा 20 plus y equal to 50, 20 उधर भेजो, यहाँ पे प्लस है, वहां जाके माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, 50 माइनस ट्वेंटी आ जाएगा 30। तो y का वैल्यू क्या आ जाएगा, देखो यहाँ पे 20 plus y equal to 50, ये 20 को उधर भेजा तो 50 माइनस ट्वेंटी इक्वल टू 30, तो y आ गया 30। तो x अपना लायन था तो लायन हुए 20, y अपना पीकॉक था तो वो हुए 30। तो number of lions and peacocks in the zoo are 20 and 30 respectively. आया समझ में? मस्त है ना क्वेश्चन? इसमें ये सबसे इंपॉर्टेंट था, बाकी तो एकदम टाइम पास है, ठीक है, पपलू क्वेश्चन है। कुछ बच्चों को लायन को 4 लेग्स है वो पता होगा, लेकिन पीकॉक को 2 लेग्स है वो शायद नहीं पता हो। बताया तो बहुत सही है। कर लिया कॉपी नोटबुक में? नेक्स्ट करते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन दिया है, Sanjay gets fixed monthly income. Every year there is a certain increment in his salary. Increment मतलब उसको हर साल थोड़ा ज्यादा एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट मिलता है, ठीक है। हो सकता है इस साल उसकी सैलरी 1000 रुपीज है, उसको नेक्स्ट ईयर 1100 मिलेगी हर महीने, ठीक है। 1100 जनवरी में, फरवरी में, फिर नेक्स्ट ईयर उसकी 100 रुपये और बढ़ जाती है शायद, तो हो जाती है 1200। ऐसा एग्जाम्पल दिया हुआ है, ठीक है। सेम क्वेश्चन नहीं है, मैं सिर्फ नंबर्स ऐसे ही आपको समझने के लिए बता रहा हूं। Every year there is a certain increment in his salary, कितना अपने को पता नहीं है। आफ्टर 4 इयर्स, ऐसा 4 साल तक चलता रहा, तो his monthly salary was rupees 4500। पहले कुछ तो फिक्स्ड मंथली इनकम थी, उसमें हर साल कुछ थोड़ा बढ़ाया उसने, तो 4 साल बाद ऐसा सब होने के बाद उसकी मंथली सैलरी हो गई 4500। एंड 10 इयर्स बाद वो वहीं पे काम कर रहा है, ठीक है, उसकी मंथली सैलरी हो गई 5400 रुपीज। तो आपको फाइंड करना है उसकी ओरिजिनल सैलरी जो पहले थी एंड ईयरली इंक्रीमेंट जो उसको मिल रहा है, हर साल जो उसका पैसा बढ़ा के आ रहा है वो। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, दो चीजें अननोन है, देखो original salary and yearly increment, और 4 साल बाद और 10 साल बाद की सिचुएशन दी गई है। तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको, यहां देख लो, मैंने बोला कि स्टार्ट में उसकी सैलरी एक्स है, ठीक है, फिर एक साल बाद उसको एक्स्ट्रा एक वाई मिलता है, हर साल उसका वाई से बढ़ रहा है। सेकेंड ईयर भी उसको वाई मिलेगा, तीसरे साल भी उसको और वाई मिलेगा, चौथे साल उसको और वाई मिलेगा। तो 4 साल बाद क्या होगा, उसको मिलेगा एक्स प्लस ये 4 बार y, 1y, 2y, 3y, 4y, तो एक्स प्लस 4y मिलेगा। और वो क्वेश्चन भी दिया है कि after 4 years his monthly salary was rupees 4500, तो ये एक्स प्लस 4y का वैल्यू क्या आ गया, 4500।
ठीक है, एक इक्वेशन हो गया सॉल्व। सेकंड क्या बोल रहा है कि 10 साल बाद, मतलब एक और y एक और y ऐसे कर करके 10 साल तक उसको मिला, तो टोटल कितना होगा, पहले x था, फिर 10 बार y और ऐड हुआ, तो x प्लस दस वाई, क्योंकि हर साल उसको y y y मिलेगा ना, जो सर्टन इंक्रीमेंट मिल रहा है हम लोग उसको y ले रहे हैं। ठीक है, यही जो पूछा है ईयरली इंक्रीमेंट को हमने y ले लिया, तो x प्लस टेन वाई हो जाएगा 10 साल के बाद। बट बोला है कि 10 साल के बाद उसका मंथली सैलरी तो 5400 है, तो ये जो x प्लस टेन वाई है इसका वैल्यू आ गया 5400। ये आपको बनाना नहीं है वहां पे, ये सिर्फ आपको समझ में आया इसलिए मैंने बताया। आप लोग सीधा लिख सकते हो कि आफ्टर 4 इयर्स 4500, तो x plus four y equal to 4500, after 10 years 5400, तो x plus ten y equal to 5400। बस इसको सॉल्व करेंगे और x और y का वैल्यू निकल जाएगा। समझा क्या किया? चलो देखते हैं इसको लिखेंगे कैसे। तो यहाँ पे लिख दिया original salary of Sanjay be rupees x and his yearly increment. देखो ओरिजिनल सैलरी और ईयरली इंक्रीमेंट यही पूछा है, तो हिज ईयरली इंक्रीमेंट भी रुपीज वाई। फर्स्ट कंडीशन बोला है 4 साल बाद उसका मंथली सैलरी है 4500, तो x plus four y equal to 4500। मैंने आपको बताया x प्लस फोर वाई क्यों आया, ओरिजिनल x था, 4 साल तक उसको y plus y plus y plus y मिला तो x प्लस फोर वाई हो जाएगा, जिसका वैल्यू 4500 दिया है। 10 इयर्स बाद सेम चीज देखो, according to second condition after 10 years 5400 है, तो क्या मिलेगा, स्टार्टिंग में x था, फिर 10 साल उसको y y y y y 10 बार मिला, तो x प्लस टेन वाई उसका वैल्यू है 5400। ये फर्स्ट इक्वेशन, ये सेकंड इक्वेशन, दोनों को सॉल्व करो, काम खत्म। कैसे करेंगे, देखो दोनों में x x है तो सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, x x कैंसिल हो जाएगा, y का वैल्यू मिल जाएगा। तो ये सब्ट्रैक्ट करते हैं इसमें से, सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन 1 फ्रॉम, ये 3 नहीं आएगा 2 आएगा, ठीक है, 3 यहाँ पे है ही नहीं। ओके, तो मैंने क्या किया है यहाँ पे, x plus ten y equal to five thousand four hundred, x plus four y equal to four thousand five hundred. Minus करेंगे तो क्या होगा, इधर माइनस, ये प्लस है तो इधर माइनस, इधर प्लस है तो इधर माइनस, ये सीधा कट हो जाएगा, x माइनस एक्स जीरो आता है ना, and ten y minus four y, y y तो y, ten minus four six, five thousand four hundred में से फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड माइनस करेंगे तो 900 आएगा। ये 6 को उधर भेज देंगे तो डिवाइड होगा, कट करके देखो यहाँ पे सिक्स वन जार, ये हो जाएगा सिक्स वन जार सिक्स, थ्री रिमाइंडर सिक्स फाइव जार थर्टी, जीरो जार, वन फिफ्टी अपॉन वन हो जाएगा वन फिफ्टी। वाई का वैल्यू जो 150 है वो इक्वेशन 1 यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो तो क्या मिलेगा, x plus four y four thousand five hundred, y के जगह पे one fifty, four into one fifty six hundred आएगा, ये 600 को उधर भेजेंगे तो माइनस सिक्स हंड्रेड और four thousand five hundred minus six hundred आ जाएगा थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड। एक्स का वैल्यू मिल गया, वाई का वैल्यू मिल गया। एक्स था उसका ओरिजिनल सैलरी, वाई था उसका ईयरली इंक्रीमेंट। तो original salary of Sanjay is 3900 and yearly increment is rupees one fifty. ये जो हमने इक्वेशन सॉल्व किया ना बच्चों यहाँ पे, ये बहुत सिंपल है, सिर्फ ये इक्वेशन बनाना वो आना चाहिए बस। एक बार इक्वेशन बनाने आ गया तो सॉल्व करना तो हम लोग पूरा 5.1 सिर्फ लीनियर इक्वेशन सॉल्व ही किया है ना हम लोगों ने, तो वो तो आ जाएगा। ओके, चलो वीडियो पॉज करो, फटाफट से कॉपी करो।
देख लो एक बार पढ़। ओके, आ गया समझ में? तो ये हमारा फिफ्थ क्वेश्चन भी हो गया। सिक्स्थ क्वेश्चन दिया है, the price of 3 chairs and 2 tables is 4500 rupees. 3 chair और 2 टेबल का कॉस्ट दिया है, and price of 5 chairs and 3 tables, number change कर दिया, देखो 3 2 था, अब 5 3, तो प्राइस बदलेगा ना, is 7000 rupees. Find the total price of 2 chairs and 2 tables. आप लोगों को 2 चेयर्स और 2 टेबल्स का पूछा है, तो आप ना कभी भी 2 3 इसका नहीं निकाल सकते, आप 1 चेयर एंड 1 टेबल का निकालो, फिर 1 टेबल और 1 चेयर का प्राइस पता चल गया तो 2 और 2 का तो आराम से निकाल सकते हो, मल्टीप्लाई कर देंगे 2 से, है ना। तो ये इक्वेशन क्या क्या दिया देखो, अगर चेयर का प्राइस x है और टेबल का प्राइस y है तो 3 multiplied by x plus 2 multiplied by y 4500 होगा। अगर चेयर का प्राइस x है, टेबल का प्राइस y है, तो 5 इंटू एक्स एंड मतलब plus 3 into y is 7000 rupees. मिल गया ना दोनों, दो इक्वेशन मिल गया, इसको सॉल्व करके आराम से हो जाएगा। देखो एक बार, 3 चेयर प्लस 2 टेबल इज 4500, फिर 5 chairs plus 3 tables is 7000 rupees. आपके दिमाग में आपको ऐसे इमेजिन करना है, ठीक है। बट चेयर क्या है x और टेबल है y, तो ये चेयर के जगह पे x, टेबल है y, ये दो इक्वेशन मिले, इसको सॉल्व करके x और y का वैल्यू निकालो, ठीक है। उसने बोला find total price of 2 chairs and 2 tables, 2 chairs and 2 tables का पूछा है, अपन पहले 1 चेयर और 1 टेबल का निकाल लेंगे, फिर उसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों को, तो हमको 2 चेयर्स एंड 2 टेबल्स का मिल जाएगा। तो इसको x लो और इसको y लो और वीडियो पॉज करके फटाफट से अभी खुद से सॉल्व करो, बहुत ही ईजी है। ऐसे मत सोचो मैं ऐसे ही डिफिकल्ट समय तो होमवर्क दे रहा हूँ, बहुत ईजी है। मैंने आपको इक्वेशन बना के दे दिया है, आपको सिर्फ सॉल्व करना है और स्टेटमेंट लिखना है। चलो कर दो वीडियो पॉज। तो ऐसा आएगा solution. Let the price of 1 chair be rupees x, let the price of 1 table be rupees y, जो मैंने बोला था। फर्स्ट कंडीशन दिया है 3 चेयर और 2 टेबल का 4500 है, तो 3 चेयर्स मतलब 3x, 2 टेबल्स मतलब 2y, दोनों को ऐड करके 4500। सिमिलरली सेकंड में दिया है 5 चेयर 3 टेबल्स, ये 4500 नहीं आएगा, यहाँ पे 7000 आएगा। मैं क्या यहाँ पे से ऊपर से ऐसे सिलेक्ट करके कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ, तो ये आएगा 7000, ठीक है। आप लोगों को तो पूरा नया लिखना पड़ेगा। यहाँ पे 5x plus 3y equal to 7000 लिख दिया मैंने, ठीक है। ये दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है, कैसे करेंगे देखो, ना यहाँ पे x का सेम है ना y का सेम है, तो जबरदस्ती सेम करना पड़ेगा।
ये टू को अपन सिक्स बना सकते हैं थ्री से मल्टीप्लाई करके, और ये थ्री को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, लेकिन सिर्फ इसको नहीं मल्टीप्लाई कर सकते, इसको किया तो पूरे को करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये पूरे इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दो और ये पूरे इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दो। इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, देखो यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाइड बाय थ्री आ जाएगा nine x, three multiplied by two आ जाएगा six y, three multiplied by four thousand five hundred आएगा थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। और इसको टू से करेंगे तो ये हो जाएगा two into five ten x, two into three six y, two into seven thousand fourteen thousand. देखो दोनों जगह सिक्स वाई हो गया। अब ये देखो यहाँ पे बड़ा है टेन एक्स, यहाँ पे नाइन एक्स छोटा है, तो ये बड़े में से ये छोटा सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो इसको पहले लिख दो ten x plus six y वाले के इक्वेशन को, और nine x plus six y वाले को नीचे लिख दो। सब्ट्रैक्ट मतलब माइनस यहाँ पे आ जाएगा क्योंकि ऊपर प्लस था, देखो ये सब प्लस प्लस प्लस, ये और ये देखो सेम टू सेम तो हो जाएंगे cancel, plus six y minus six y zero हो जाएंगे, टेन माइनस नाइन आ जाएगा one x which is nothing but x, fourteen thousand minus thirteen thousand five hundred आ जाएगा फाइव हंड्रेड। ये x equal to five hundred आप ये इक्वेशन वन में सब्स्टिट्यूट कर दो तो x के जगह पे आएगा फाइव हंड्रेड। देखो यहाँ पे three x plus two y equal to four thousand five hundred, x के जगह पे डाल दिया five hundred, three into five hundred हो जाएगा फिफ्टीन हंड्रेड, ये टू वाई ऐसा है का ऐसा, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड ऐसे ही। अब मुझे y का वैल्यू चाहिए तो फिफ्टीन हंड्रेड को उधर फेंक दो, तो यहाँ पे प्लस था वहाँ जाके माइनस होगा, four thousand five hundred minus fifteen hundred आ जाएगा थ्री थाउजेंड, ठीक है। फिर ये टू वाई का वैल्यू थ्री थाउजेंड है, आपको y चाहिए, टू यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, टू को वहाँ फेंक दो, मल्टीप्लाई हो रहा है उधर जाके डिवाइड, ये डिवाइड को आप कैंसिल करोगे तो देखो क्या आएगा टू वन ज़ार और ये हो जाएगा टू वन ज़ार टू, वन रिमाइंडर टेन बनेगा टू फाइव ज़ार टेन, टू जीरो ज़ार जीरो ज़ार, तो आपको आ गया y equal to fifteen hundred. अब आपके पास x भी है और y भी है। आपको क्या पूछा था, price of two chairs and two tables, ठीक है। एक चेयर का आपने कॉस्ट लिया था x, तो दो टेबल का कितना होगा टू एक्स, एक टेबल का y तो दो टेबल का टू वाई। तो price of two chairs and two tables क्या आएगा, दोनों मिला के two x plus two y, x के जगह पे फाइव हंड्रेड और y के जगह पे fifteen hundred, two into five hundred आएगा one thousand, two into fifteen hundred आएगा थ्री थाउजेंड, दोनों को ऐड करोगे तो आएगा फोर थाउजेंड। तो आ गया final answer, the price of two chairs and two tables is four thousand rupees. Okay, अभी तक के क्वेश्चन में अपन यहीं पे रुक जाते थे। अभी उसने खाली एक चेयर एक टेबल का क्वेश्चन नहीं पूछा, दो चेयर और दो टेबल पूछा, क्या फर्क पड़ता है, दो चेयर और तीन टेबल होता तो यहाँ पे थ्री आ जाता, ठीक है। अगर एक टेबल का कॉस्ट पता है तो आप तीन चार पांच सौ टेबल किसी का भी कॉस्ट निकाल सकते हो। तो ऐसे आ गया होगा आपका पूरा सोल्यूशन, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे मुझे थोड़ी जगह कम हो रही थी इसलिए मैंने यहाँ पे किया, आपको चाहिए तो आप नेक्स्ट पेज पे कर सकते हो। मैं नेक्स्ट पेज पे करने जाऊंगा तो आपको स्क्रीनशॉट लेने में डिफिकल्टी होगी।
डन, आया समझ में? पक्का? कॉपी कर लो नोटबुक में फटाफट से। जिनको खुद से आया कमेंट्स में जाके बताओ कि ये सिक्स्थ क्वेश्चन आपने खुद से किया और आपको राइट आंसर आया। राइट नहीं आया तो टेंशन नहीं है, मैंने करा दिया है। आई होप समझ में आ गया होगा। सेवेंथ क्वेश्चन दिया है, the sum of the digits in a two digits number is 9। एक दो डिजिट का नंबर है, वो दोनों डिजिट का नंबर का डिजिट्स ऐड करेंगे तो 9 आ रहा है, ठीक है। कुछ भी हो सकता है नंबर, ठीक है। अगर मैं ऐसे ले लूँ 27, देखो दो डिजिट का नंबर है, टू प्लस सेवन नाइन है, बट वो 5 और 4 भी तो हो सकता है। 54 में भी 5 प्लस 4 9 होता है, 63 भी तो हो सकता है, 6 प्लस 3 9 है, 36 भी तो हो सकता है, 3 प्लस 6 9 है। तो गेस नहीं मार सकते, लेकिन इतना पता है दो डिजिट का नंबर है और दोनों डिजिट को ऐड करके 9 आता है। The number obtained by interchanging the digit, interchanging मतलब अदली बदली, जो टेंस के प्लेस में था उसको यूनिट्स के प्लेस में भेजा, जो यूनिट्स के प्लेस में था उसको टेंस के प्लेस में भेजा। मतलब अगर सपोज नंबर है 36 तो ये जो 3 है इधर आ जाएगा, ये 6 इधर आ जाएगा, नंबर बन जाएगा 63 इंटरचेंज करने के बाद, ठीक है, अदली बदली। तो number obtained by interchanging the digits exceeds the original number, जो यहाँ पे ओरिजिनल नंबर था उससे एक्सीड करता है, एक्सीड मतलब ज्यादा, कितना ज्यादा है भाई, 27 ज्यादा है। Find the two digit number. अभी 2 डिजिट नंबर वाले जब भी क्वेश्चंस होंगे, 3 डिजिट नंबर वाले होंगे, आपको एक पैटर्न फॉलो करना है। मैं बताता हूं क्या है। देखो ये सिर्फ ये क्वेश्चन के लिए नहीं है, ये कोई भी 2 डिजिट नंबर के क्वेश्चन के लिए। तो ओरिजिनल नंबर में हम ले लेते हैं कि टेंस के प्लेस में एक्स है और यूनिट्स के प्लेस में वाई, ठीक है। तो नंबर क्या बन जाएगा, नंबर वैल्यू होगा टेंस के प्लेस में जो होता है उसको 10 से मल्टीप्लाई करते हैं ना, तो 10 मल्टीप्लाइड बाय टेन एक्स हो जाएगा टेन एक्स प्लस जो यूनिट्स में होता है उसको 1 से मल्टीप्लाई करते हैं, 1 मल्टीप्लाइड बाय वाई आ जाएगा वन वाई, जिसको आप वाई लिख सकते हो, ठीक है। और डिजिट्स का सम क्या होगा, डिजिट का सम होगा एक्स प्लस वाई, तो sum of digits is x plus y. New number जो आपने इंटरचेंज करके निकाला, इंटरचेंज करके आया, उसका जो होता है वो एक्स यूनिट्स में चला जाएगा, वाई टेंस में आ जाएगा। देखो अदली बदली कर दिया। अब अगर इसका वैल्यू निकालना है कि ये नंबर क्या होगा, तो 10 मल्टीप्लाइड बाय वाई आ जाएगा plus 1 multiplied by x which is x. लेकिन सम ऑफ डिजिट्स देखो दोनों में सेम रहेगा, वाई प्लस एक्स लूँ कि एक्स प्लस वाई लूँ, सेम ही दिखता है ना। तो ये जो मैंने बताया है ये सिर्फ ये क्वेश्चन के लिए नहीं है, कोई भी 2 डिजिट नंबर का क्वेश्चन होगा तो आप हमेशा ये टेबल यूज कर सकते हो। 8th स्टैंडर्ड में भी मैंने आपको ये टेबल बताया था, ओके। तो अभी ये वाला टेबल आपको पता है तो आपको शायद बनाना ना पड़े हर बार, बना दिया तो भी ऐसा नहीं कि मार्क्स कटेंगे, टाइम होना चाहिए, टाइम है तो सही है। तो ये चीज इंपॉर्टेंट है। देखो अगर ओरिजिनल नंबर रखा तो टेन एक्स प्लस वाई आएगा और अदली बदली किया, इंटरचेंज किया तो नंबर बन जाएगा टेन वाई प्लस एक्स। बस इतना पता होगा ना तो काम खत्म। तो क्या बोल रहा है वो, sum of digits in two digit number is 9, मतलब एक्स प्लस वाई का वैल्यू कितना दिया है, एक्स प्लस वाई का वैल्यू दिया है 9।
The number obtained by interchanging the digits, ये एक इक्वेशन मिल गया आपको। द नंबर, ये ऐसे मत भरना है, रफ में ऐसे ही सॉल्व करा रहा हूँ, छोड़ो यार इधर कराऊंगा तो आप सोचेंगे इधर ही सॉल्व करना है, इधर नहीं करना है। बट ये नंबर देख लो, ओरिजिनल नंबर है टेन एक्स प्लस वाई और अदली बदली करके जो नंबर आया उसका नाम है ten y plus x. Okay, तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे? पहले लिखूंगा कि टेंस के प्लेस पे एक्स है, यूनिट्स के प्लेस पे वाई है, तो according to first condition x plus y is equal to nine, sum of digits है। The number obtained by interchanging the digits, interchange करके क्या आता है, टेन वाई प्लस एक्स, ये आता है। एक्सीड्स द ओरिजिनल नंबर, मतलब जो ओरिजिनल नंबर है उसको एक्सीड कर रहा है, कितने से, ट्वेंटी सेवन से एक्सीड कर रहा है। किससे एक्सीड, एक्सीड मतलब प्लस, किससे एक्सीड कर रहा है, ओरिजिनल नंबर से। ओरिजिनल नंबर क्या है, टेन एक्स प्लस वाई। अभी बताया था ना मैंने, देखो यहाँ पे ओरिजिनल नंबर है ten x plus y and नया नंबर है टेन वाई प्लस एक्स। तो नया नंबर मतलब जो इंटरचेंज करके आया इज इक्वल टू जो भी पुराना नंबर है प्लस ट्वेंटी सेवन, क्योंकि जो नया नंबर है वो ट्वेंटी सेवन से एक्सीड कर रहा है पुराने वाले से। खत्म। इसको सॉल्व कर दो, ये टेन एक्स को इधर लेके आओ, वाई को इधर लेके आओ, फिर दो इक्वेशन मिल जाएंगे, एक ये और ये दूसरा। सॉल्व करेंगे तो अपना काम हो जाएगा। देखो क्या आता है, ten y minus y plus x minus ten x is equal to plus twenty seven. Plus twenty seven को इधर ही रखा, ये टेन एक्स इधर जाके माइनस टेन एक्स, ये प्लस वाई इधर जाके minus y, ten y minus y, पहले एक्स लिख लेते हैं ना, तो एक्स माइनस टेन एक्स क्या आएगा, एक्स माइनस टेन एक्स मतलब वन माइनस टेन मतलब माइनस नाइन एक्स, फिर टेन वाई माइनस वाई मतलब ten y minus one y आ जाएगा nine y, plus nine y ना is equal to twenty seven. देखो तीनों नंबर नाइन में जाता है, तो मैं तीनों को नाइन से डिवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो क्या बचेगा, ये बन जाएगा वन, ये बन जाएगा वन, और ये नाइन वन ज़ार नाइन थ्री ज़ार। इधर क्या बचा, माइनस वन एक्स, उसको माइनस एक्स लिख सकता हूँ, प्लस वन वाई उसको वाई लिख सकता हूँ, equal to three upon one three. ये हो गया अपना सेकेंड इक्वेशन, या इसको नंबर दे सकते हो थर्ड, ठीक है, अगर आपको इसको सेकेंड देना है तो। ये अपना फर्स्ट और ये अपना थर्ड, इन दोनों को सॉल्व करना बहुत ही ईजी है। ऐड करेंगे तो x और माइनस एक्स कट जाएगा, two y equal to twelve आएगा, तो y आपका आ जाएगा सिक्स, ठीक है। एक बार y सिक्स आ गया तो x आ जाएगा थ्री, तो नंबर बन जाएगा थर्टी सिक्स। ओके, ये रफ था, अब इसको सॉल्व करके बता रहा हूँ, समझा? बहुत ही सिंपल है ये, रफ में तो फटाफट आप भी ये कर ही सकते थे, ठीक है। इसको लिखेंगे कैसे, तो यहाँ पे let the digit in tens place be x and units place be y, और एक छोटा टेबल बनाया, पहले जो बनाया था वो टेबल बड़ा लग रहा था ना, तो टेंस प्लेस क्या है, यूनिट्स प्लेस क्या है, हमने टेंस प्लेस में एक्स अज्यूम किया, यूनिट्स प्लेस में वाई अज्यूम किया, तो नंबर क्या बन जाएगा, टेंस वाला टेन से मल्टीप्लाई होगा तो टेन एक्स, यूनिट्स वाला वन से मल्टीप्लाई होगा तो वन वाई, दोनों को ऐड करेंगे, वन वाई मतलब वाई होता है, ऐड करेंगे तो टेन एक्स प्लस वाई आ जाएगा अपना नंबर। सम ऑफ डिजिट्स क्या आएगा, देखो डिजिट्स यहाँ पे एक्स और वाई है तो एक्स प्लस वाई। फिर उसने बोला है नंबर इंटरचेंज करता है वो, तो number obtained by interchanging digits क्या होगा, जो यूनिट्स प्लेस में है वो टेंस प्लेस में आ जाएगा, जो टेंस प्लेस में है वो यूनिट्स प्लेस में आ जाएगा। फिर नंबर निकालना है तो टेंस प्लेस टेन से मल्टीप्लाई होता है हमेशा बचपन से, तो टेन वाई, और यूनिट्स प्लेस वन से मल्टीप्लाई होता है तो वन एक्स मतलब एक्स, दोनों को ऐड करेंगे तो नंबर मिल जाएगा। ठीक है, प्लेस वैल्यू निकालते थे ना वैसे ही सम ऑफ डिजिट्स, ये केस में भी y प्लस एक्स लिखो या x प्लस वाई लिखो, दोनों सेम होता है ना, one plus two, two plus one same होता है, तो सम ऑफ डिजिट सेम आता है। ये टेबल एकदम दिमाग में घुस जाना चाहिए, ठीक है। ये वाला अगर आपको नंबर का वैल्यू नहीं समझ रहा तो एक एग्जांपल ले लो, लेट्स से मैं लेता हूं 24, तो 24 कैसे आता है, टू इंटू टेन, क्योंकि वो टेंस प्लेस है, plus four into one because four units place में, देखो टू इंटू टेन आ जाएगा ट्वेंटी और फोर इंटू वन आ जाएगा फोर, टू ट्वेंटी प्लस फोर आ जाएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो वैसे ही ten into x plus one into y ऐसे आता है नंबर। फर्स्ट कंडीशन दिया है कि sum of digits in two digits number is nine, तो x plus y sum of digits है तो आ जाएगा x plus y equal to nine, first equation. Second वाला दिया है the number obtained by interchanging the digits, ये नंबर आया ना इंटरचेंज करके, देखो interchanging digits exceeds the original number by 27, original number से 27 ज्यादा है। मतलब अगर मैं ये नंबर लिखूं, ठीक है, number obtained by interchanging the digits, तो ओरिजिनल नंबर में 27 ऐड करना पड़ेगा, एक्सीड्स है ना। तो ये नंबर कौन सा था इंटरचेंजिंग वाला, टेन वाई प्लस एक्स, तो उसके जगह पे ten y plus x, original number था टेन एक्स प्लस वाई, तो ओरिजिनल नंबर की जगह पे टेन एक्स प्लस वाई और ट्वेंटी सेवन। इसको सॉल्व करो, एक्स को पहले लिख दिया, ये टेन एक्स इधर लिया तो माइनस टेन एक्स, फिर टेन वाई तो इधर ही था इधर लिखा, ये प्लस वाई को इधर लेके आया तो minus y, x minus ten x मतलब वन माइनस टेन, छोटे में से बड़ा निकालना है, नेगेटिव आएगा आंसर, माइनस नाइन, साथ में एक्स था, ten minus one plus ten minus one आ जाएगा प्लस नाइन, साथ में वाई था, ट्वेंटी सेवन ऐसे ही रहेगा। अब ये आपको इक्वेशन सॉल्व करना है, लेकिन आप देखेंगे तो ये तीनों नंबर नाइन में जाते हैं, तो ऑल साइड्स नाइन से डिवाइड कर दो, तो इसको भी नाइन से डिवाइड किया, इसको भी नाइन से किया, इसको भी नाइन से किया, नाइन नाइन कैंसिल बचेगा वन, नाइन नाइन कैंसिल बचेगा वन, नाइन वन ज़ार नाइन थ्री ज़ार, ठीक है, तो ये थ्री। अब ये वन जो इधर आता है एक्स के सामने वो लिखने की जरूरत नहीं है ना, ऐसे देखो यहाँ पे लिखा नहीं है मैंने, तो आपको इक्वेशन आ गया minus x plus y equal to three. अब ये सेकंड इक्वेशन और फर्स्ट इक्वेशन देखो, एक्स और माइनस एक्स का साइन ऑपोजिट है, ऐड करेंगे तो कैंसिल हो जाएगा ना, तो दोनों इक्वेशन को देखो यहाँ पे ऐड कर दिया, ऐड किया तो ये दोनों एक दूसरे को काट देंगे, एक्स माइनस एक्स जीरो आ जाएगा। What is one y plus one y, two y, नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व, ये टू को उधर फेंक दो, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके डिवाइड होगा, कट करके क्या आएगा देखो टू वन जार टू सिक्स जार, तो आपको y का वैल्यू आ गया सिक्स। ये y का वैल्यू सिक्स इक्वेशन वन में सब्सटीट्यूट करो, इक्वेशन वन ये रहा, यहाँ पे सिक्स डाला तो x का वैल्यू क्या आएगा, सिक्स वहां जाएगा, नाइन माइनस सिक्स बन जाएगा थ्री, तो x का वैल्यू आपको मिल जाएगा थ्री। X थ्री मिल गया, y सिक्स मिल गया। तो ओरिजिनल नंबर निकालने बोला था उसने, देखो यहाँ पे find the two digit number, जो ओरिजिनल है वो, ठीक है, चेक कर सकते हो। देखो डिजिट सिक्स और थ्री ऐड करेंगे तो नाइन आता है ना, उसने बोला था सम ऑफ डिजिट्स इज नाइन। अब नंबर कैसे फाइंड आउट करेंगे, नंबर का वैल्यू था टेन एक्स प्लस वाई, अभी देखा था ना हमने ten x plus y original number, x के जगह पे थ्री डाला, वाई के जगह पे सिक्स डाला, नंबर मिल गया थर्टी सिक्स। या फिर दिमाग में देखेंगे तो टेंस प्लेस पे एक्स है और यूनिट्स प्लेस पे वाई, एक्स के जगह पे थ्री, वाई के जगह पे सिक्स, देखो थर्टी सिक्स वही आएगा, बट ऐसे लिख के बताना पड़ेगा। तो फाइनल आंसर है कि the original number is thirty six. Easy है ना, ये थोड़ा अलग किया सॉल्व करने वाला, लेकिन ये ऐसा मैंने पहले भी एक बार बताया था, डिवाइड बाई टू। देख लो पूरा सोल्यूशन एक बार फटाफट से नोटबुक में कॉपी करो। ऐसे मत सोचो सर ये करने की जरूरत है क्या, हाँ है, ये दो लाइन का समय इसलिए ऐसा लग रहा है बहुत ईजी है, लेकिन जब डिफिकल्ट क्वेश्चन आएंगे ना तब आपको ये टेबल बहुत काम आने वाला, और ये टेबल चेंज ही नहीं होगा, सेम टू सेम रहेगा, इंटरचेंज करने वाला कॉन्सेप्ट है ना तो सेम रहेगा। डन। तो आज Practice Set 5.2 के Lecture 2 में मैंने आपको फोर्थ कराया, फिफ्थ कराया, सिक्स्थ कराया एंड सेवेंथ कराया। अब इसमें सिर्फ ये तीन क्वेश्चंस बचे, उसके बाद हमारा Practice Set 5.2 भी खत्म हो जाएगा। ओके, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, इसमें थोड़ा टाइम लगने वाला है समझने में, इसलिए एक बार देखकर नहीं समझ आया तो वापस वीडियो देखें और नोटबुक में लिखते लिखते समझने की कोशिश करें, समझ में आ जाएगा। आप चाहिए तो वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो ताकि उनको भी वर्ड प्रॉब्लम समझने में आसानी हो। चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू, नहीं किया है तो क्यों कर रहे हो वेट। इतने डिटेल में एक एक वर्ड प्रॉब्लम आपको कोई नहीं कराने वाला, सब 10-15 मिनट में वीडियो खत्म कर देंगे। 6 में से एक क्वेश्चन कराएंगे, दो क्वेश्चन कराएंगे, बाकी चार होमवर्क दे देंगे, ठीक है। तो हर एक क्वेश्चन हम डिटेल में सॉल्व करेंगे। सब्सक्राइब कर लो, आपको ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए और आप कोई भी इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.